सद्दाम भाई और आज सहादत दिवस है बीर अब्दुल हमीद जी का और फिलाल देखे हम लोग इनसे कुछ जाने वाले हैं बीर अब्दुल हमीद जी के बारे में क्या कहना चाहेंगे अब यह जो अगनी बीर वाली जो समस्या चल चुकी है बहुत सारे युगा उसे कहीं कहीं अपसोस की नाराज भी स्थती में है और अच्छा इसा भी है योजना के बारे में हमी नाकाब की सही है कि खराहब लेकिन युवन क्यों की धरती सहीदों का देश गाजी पुरुतरपरदेश वीरो की धरत रहना कि खात रहना कम सुतत रहना कम दवरत रहना ज्यादा आपका बालोल काला चार साल बाद पक जाई हो गिना बाई तो नियम बहुत लेकिन ये राजनीतिक मन्च है नहीं अपना दुख करना सहीदी में आए हैं तो हम यहीं कहितरे आर्मी का ट्रेनिंग नो महिना को उत्र ले अब 6 महिना 7 महिना को का कि नमस्कार इसमें हम लोग घाजी पूर्जिले के धामूपूर गाउं में है और जो की परम बिर चकर बिजेता देख सकते हैं बीर अब्डूल हमीजिय के पेत्री का है और यहां पर हम लोग पहुचे हैं फिलाल देखे हमारे साथ मिले हैं सद्दाम भाई और आज सहादत दिवस है वीर अब्दुल हमीजी का और फिलाल देखे हम लोग इनसे कुछ जाने वाले हैं वीर अब्दुल हमीजी के बारे में क्या कहना चाहेंगे सबसे पहले तो आपके मादेम से जितने भी दर्सक बंदू देखेंगे उनको जहिन असलाम अलेकूम और बहुती अच्छा लगा हमको सहीद बीर अब्दूल हमीजी के सहाधत दिवस में आकर हमेशा जीतना भी मतलब जब से हमारा होस है और यहां पर जब से सायद मनाया जाता है तो हम घर पे रते हैं तो चले आते हैं और अपने आपको गरोफील महसूस करते हैं कि इनकी सहीदी में हम आ जाते हैं जो हमारे देश को आजात कराने में अपने जान को भी निच्छावर कर दिया हमारे देश के उपर अपने जान को बलिदान कर दिये आज अगर बाडर पे जमान है तो आज हम सुरची थे तो हमारे देश को बचाते हुई अपने जान को निच्छावर करके सहीद हो गये आज उ सदा रहा है और फिलाल जो की जैसे कि सेना में अभी ज्वानिंग ते पहले अच्छी खासी खुली भरती होती थी लोग दोड़ करके क्यों ज्वानिंग ले ले लेते थे फिर बाद में परिच्छा इस्टाट हुआ अब यह जो अगनी बीर वाली जो समस्या चल चुकी है बह जेकर पेपर फार्मन आल लाइन लेला मतलब की जो आल लाइन कर जाला ना लेला तो जब आल लाइन जेकर ना लेला तो नराज है बेचारा तो मतलब की देखा योजना के बारे में हमीना कब की सही है कि खराब लेकिन यूवन का जवन सोच है योजना के बारे में यूवन क कि योजना जवन इतना दिल तोड़ाँ कि पहले उथ गाजी पूर्चन की भीरों की धरती सहीदों कांदेख गाजी पूम्तर पर देष भीरों की धरती नादी धरती भोली जाती है। यहां एतना लाईका और देख्किके नादी रहा पीकर कोशिश करत रहें। अब अब यहाल आई में कई अपने जीला में सही दी बहले दू तीन टे जेकर डेट बोडी एंबुलेंस के साथ बेजल गए लिए एंबुलेंस के साथ सोचा कि एक जवान यह हम नहीं करें कि मतलब क्या रीजन था क्या था लेकिन हम लोग को जैसे पता चला कि हार्ट अटेक अब को ज्यानकारी पूरा जनकारी है ना डिटेल तो हमान जब देख लिए अमान बहुत सही हुआ देखना तो करना कि ससुरा पहले के सेना के अब के सेना के प्रती एवों में भी राजनी ठोके लगाले लेकिन बहुत मेहनत कर लिए करते लेकिन नियम पनियम बदलत चल गल नियम पनियम बदलत चल गल अचा आप ही सोचा कि जब भरती चार साल को गए तो काना कि घर घर सेना का जवान होंगे अगर देश से लड़ाई लगती है तो हमको मतलब की जरूरत पड़ेगी तो ये जाकर लड़ सकते हैं आप अही बतावा कि जब NCC तीन साल का हो NCC वाले मोका पना लड़ सकते हो एट यांग NCC भी आर्मी कही कि मोके पयाल लड़ाई लगा थे तो NCC पर लड़ाई लगती कि NCC जाकर मोरचा चामाल सकते हैं नुआ कि आर्मी करती है या으न тел नियम है यह हमरे हिसाब से नियम ठीक ना हो तो आर पास हो बात है रखा जीवा ठीक है और अगिल बात की करना कि हम जो अगनी बीर से आएंगे सब को हम नोकरी देंगे आप अही बतावा आपके अखियाक समनवा गुमतों एक केतना एक समयन भी फारम अपलाई करना सब नोकरी पाजाला कहा है कि बहुत बड़ी बड़ी बात हो ले लेकिन सब पाजाला ना पावाला तक कहले और कहले बहुत परक है अब अहीं तु ऐसन हुआ चार साल बात कही सन रभा अब अहीं ता आपका बाल और काला चार साल बात पक जाई हो गिना बात समय और हलाद का कौन जानता है आदमी नोकरी कहा है बड़े कराला आजकल सब अपि ना मरा बड़े जा था काउनों भी बीबार कमें हर नोकरी अच्छा है हर बेल अच्छी से अच्छी लेकिन सेना इसी मजबूत चीज थी कि हर विभाग के लोग जब कहीं जाते थे अटेक करने के लिए आर जाते थे तो सेना जाती थी वाराने आरा करने के लिए तो इसलिए भी लोग करते हैं समान की भी बात होती है बड़ा समान लोग देते हैं सेना को इसलिए देते हैं और हमेशा कहीं उतर गई ला अगर क्यों अगर माला थुड़ा हूतु भी हो था का चीज हुआ भी है कि महुआ कि सेना महुआ चाहिए अधर कोनू भी बेल्ट कनो करिया अगर बीबाद से हुआ तो आपकी सम्मान देवाल मिला ला अभी भी मिला था लेकिन जो हो ग अगर हम अच्छा कर लेओ बुरा कर लेओ तो गवर करिया अपलो कि अगर हम मेहनत के बारे में गलत ना कहती या अच्छा कहती गरत कहती तो कमेंट कर या लेकिन जेकर घरे का प्रस्तिती सही हो कह है जेकर बाब मतारी सहरा दे थो कह जेकर भाई सहरा दे थो कह तू दवड प्रदान मंत्री आइसे रहना कि जब तक प्रदान मंत्री रहना तो सेना का भरती पर्मानेंट होते रहे हैं अपना दूख करना सहीदी में आये हैं तो हम यही कहेंगे कि जिसके अगर घर का परस्तिती डाउन हो तो भाई फाल्दू का टाइम ब्यस्त करने का कोई मतलब हैं भाईया हो घर परिवार देखाई कि चलावे कि तो सही ना हो का पोजीशन तो निकल के 10 रुपया के बहुस्ता करा कि बामतारी का सहारा हुआ ये टाइम हालाज खराब है तो आगे चल के आउर खराब हो सकत है अगे बारे में क्योंना सोचत है जतना अखलेश सोचत हुआ हम आपके मादेम से यह काब कि अगर हमारी केंदर में बनी तो हम पका भरती परमानेंट करते हैं और उन्होंने मेरिट के लिए कहा कि यह चले फिलाल के हमारे साथ सद्दाम भाई थे और उन्होंने अपना दुख व्यक्त किया चुकि अब इसमें सेना में सामिल नहीं हो पाए और इसी का दुख इनकों है और जो युगा है उनको भी सीख देने का प्रयास कर रहा है कि इस प्रकार से चार साल मात्रग निबीर की नोकरी है तो कहीं कहीं चार साल के बाद आपकी क्या परिस्तिती रहेगे अब सेना में जाने के बाद फिर आप जब आपिस लोटेंगे तो फिर वह ऐसी स्थिती आपकी नहीं रहा पाएगे से का पैदा होला तो च्छ महीना पर बाइठे सिखाला हूँ जानत वगिना भी आपकी क्यों देखा तो इगमाई च्छ महीना पर बाइठे सिखालला पाएगा अगर दुए मैना पर बाइठावाई शिकपाई नाजूक न रही तो एतरो आर्मी के ट्रेनिंग नो महीना को अब 6-7 महिना के लिए पुरा परमानेंट कि यतना हम तुआर क्लोज जाए तो कि जब पते न चली के करना लेके बिरिगेडियर के आवाल दार के सुबदार का नियम का कानून 6 महिना 7 महिना बहुत जाने लेकिन जो पहले कराला और अब से बहुत अंतर ठीक कि ना अगर सद्धाम भाई थे और सहीद बीर अब्दूल हमित के सादध दिवस पर और कहा जाता है कि उसमें 1965 की उस दौर में उन्होंने साथ पेटेंट टेंक को उड़ाया था और जजबा उसी जजबे की बदावलत आज गाजिपूर के समझे घर-घर से सेना में जवान पहुचे है और लेकिन इनके सद्धाम भाई के कहने के हिसाब से जब से अगनी बीर आ गया है तब से तोड़ा जो सेना में लोग हैं वो अब गाजिपूर से कम हुआ यहां पर अपलाई कर पा रहा हैं फिलाल मैं प्रमीन गाजिपूर से बहुत बहुत धनवाद